सुबह दस बजे से लेकर ग्यारह बजे के बीच में उपस्थित हूं आप सबके सामने। आज जिनकी कुंडली लेकर के आया हूं इनका नाम है आयूरी पाल। ये हैं, अ, कोलकाता वेस्ट बंगाल से। 2013 इनका डेट ऑफ बर्थ है। मार्गशीर्ष माह में इनका जन्म हुआ है। इनकी माता जी ने क्या कहा है, आप तो सब कुछ बता देते हो तो सब कुछ बता देना। <laughs> बिल्कुल, मार्गशीर्ष माह में इनका जन्म हुआ है, इस वजह से व्यक्ति जो है वो अपने मन का करने वाला होगा, क्रोध भी करेगा और अगर सीधे तरीके से कहूं तो कई बार कुटुंबजन से व्यक्ति, अ, वाहवाही लूटने वाला होता है, मतलब पीठ थपथपाया जाए या इनके कारण आप लोगों का मान बढ़ता है, ऐसा भी होता है। दक्षिणायन में जन्मा है तो व्यक्ति जातिका का आत्मबल आपको बढ़ाना होगा, कभी-कभी पुस्टअप करना होगा, पुश करना होगा और उसे ठीक करना होगा। मतलब वो जब कभी भी हताश हो, निराश हो तो आपको वहां पे उसे बल देना होगा। हेमंत ऋतु थोड़ा आलसी होगा, बिस्तर का सुख व्यक्ति ज्यादा, अ, करेगा, काम कला का व्यक्ति निपुण होता है, लेकिन निपुण होने के बावजूद भी कभी-कभी अपने आप को कमजोर महसूस करता है, मतलब वैवाहिक सुख वाले मामले में। शुक्ल पक्ष में जन्म हुआ है, व्यक्ति वाणी अच्छी बोलेगा, बुद्धिमान होगा, यशस्वी होता है, ये सब चीजें ठीक हैं। गुरुवार के जन्म होने के कारण गंभीर है, अटपटांग हरकतें नहीं करेगा, धर्म धारण करके रखेगा, जीवन में धार्मिक होगा और साथ ही साथ वो कभी भी नैतिक ही रहेगा, अनैतिक आचरण करने वाला नहीं होगा, मतलब बुरे बर्तावों वाला व्यक्ति नहीं होगा। शुक्ल पक्ष के एकादशी के चंद्रमा इनको सरकारी नौकरी देने में सपोर्ट करेंगे। शुक्ल पक्ष के एकादशी के चंद्रमा इनके चंद्रमा इनके मन को संतुलित करेंगे, मानसिक शांति रहेगी। व्यक्ति आराम से अगर परिवार को, घर को, देश को, जगह को, अपने, उम, स्थान को त्याग भी दे फिर भी आराम से रह लेगा। मतलब दिशांतर में भी चला जाए, दूर चला जाए, फिर भी व्यक्ति आराम से उसको घर की याद न भी सताए तो भी आराम से रह सकता है। ऐसी स्थितियां बनती हैं। रेवती नक्षत्र बुद्धिमान योग बना देंगे। वरीयान योग ये बहुत ज्यादा अच्छा है, ये सबसे ज्यादा अच्छा है। मतलब धर्म, धन, धन धान्य, सौभाग्यशाली, नौकर चाकर और व्यक्ति अपने अंडर में रख करके लोगों को खटाने का काम करे, ये स्थितियां बनती हैं। वाणिज्यकरण अपना खुद का काम भी व्यक्ति को करवा दे। ब्राह्मण वर्ण और देवगण के होने के कारण व्यक्ति शुद्ध शाकाहारी हो तो ज्यादा अच्छा हो। आप कलकत्ता वाले मछली भात ज्यादा खाते हैं। एक बात बताता हूँ, कलकत्ता पे एक बात छोटी सी याद आ गई। कलकत्ता के ही एक उपाध्याय जी थे, उनका नाम तो याद नहीं है, आ, पर उनकी पत्नी ने उनकी कुंडली मुझे दिखाई थी और वही, आ, वहीं पे वो भी बैठे थे, ब्राह्मण थे पर, और मुझसे जब बात हुई तो वो लोग आ गए थे यहाँ, मतलब उपाध्याय जी थे वस्तुतः बंगाल के, और वो बड़ा नॉन मतलब जो है वो मांसाहार करते थे, और मैं उनकी पत्नी जो है वो उनकी कुंडली दिखा रही थी। मैंने उनको कहा कि इनकी कुंडली में गुरु बड़ा अच्छा है, अगर जितना व्यक्ति जो है वो, मुझे पता नहीं था कि ये उपाध्याय जी हैं या क्या है, मैं तो बस ऐसे ही देख रहा था। मैंने कहा कि इनकी कुंडली में गुरु बहुत अच्छे हैं, अगर इसको और भी ज़्यादा बढ़िया बनाना चाहते हैं तो मांसाहार बंद कर दीजिए। तो बोले अरे पंडित जी ये तो मानते ही नहीं है, बहुत खाते हैं, इनका बस चले तो रोज खाएं। और मैं, मुझे तो पॉइंट मिल गया। फिर मैंने कहा हैं कहाँ ये, तो बोले कि यहीं बगल में बैठे हैं। मैंने कहा दे दीजिए। फिर जो मैंने जो है उनको उनकी क्लास लगाई, बहादुरी करके थी उनका नाम, कुछ नाम था याद नहीं है, बहादुरी आ, नाम याद नहीं है। तो मैंने जो उनकी क्लास लगाई, आपको भरोसा नहीं होगा, आप लोगों को मैं बताऊं, एक महीने के बाद वो व्यक्ति स्वयं मुझे फोन करके कहता है पंडित जी मैंने छोड़ दिया। मुझे बड़ा अत्यंत हर्ष हुआ कि चलो मेरी मेहनत जो है वो सफल हुई और बड़ा अच्छा लगा मुझे सुन करके। तो ये स्थिति है कि व्यक्ति जितना ज़्यादा हो सके शुद्ध भोजन करे, जितना ज़्यादा हो सके अपने जीवन में धर्म धारण करे। मैं तो वैसे भी आप लोगों को प्रोत्साहित करता हूँ कि अगर आगे बढ़ना है, जीवन में कुछ करना है, ज्योतिषियों का चक्कर, वकीलों का चक्कर, डॉक्टरों का चक्कर नहीं लगाना है। वैसे ज्योतिषियों का चक्कर कोई खराब नहीं होता है, इसमें आपको लक्ष्य मिल जाता है कि हमें इस समय पे ये काम करना है, इस समय पे ये काम करना चाहिए, इस दिशा में जाना चाहिए, इस अंक को संभालना चाहिए, ऐसा हमें संबंध बना करके रखना चाहिए। तो ये चीज़ें होती हैं। तो ये चीज़ मैंने बताया। यहाँ पे पंचांग बहुत अच्छा बना हुआ है, पंचांग में कुछ भी कमजोर नहीं है। दक्षिणायन खाली कमजोर है, जो व्यक्ति को कभी-कभी आत्मबल में कमजोरी दे सकता है, और मार्गशीर्ष माह व्यक्ति को थोड़ा क्रोधी और जुनूनी स्वभाव का बना देता है। क्लियर है। लग्न मेष का, ये काल पुरुष की कुंडली, और ये मेढ़ा राशि, मेढ़ा से संबंधित मतलब चौथ चतुष्पद राशि, चर प्रकृति का ये लग्न, और ये अच्छी राशि होती है। लग्न के अधिपति छठे में बैठे। अब जरा ध्यान से समझिएगा, लग्न में जो बनना था वही बना है, और लग्न में केतु व्यक्ति को बचपन में बीमार और कई बार व्यक्ति किम कर्तव्य विमूढ़ हो जाता है, मतलब उसको समझ में ही नहीं आता है कि वो करे तो क्या करे। और लग्न पे शनि राहु का प्रभाव, शनि उच्च के व्यक्ति को करियर में स्टेबल बनाने वाले और प्रोफेशनलिज्म व्यक्ति के जीवन में हमेशा रहे, काम को लेकर के व्यक्ति कभी भी आलस्य न करे, प्रमाद न करे। हाँ, कई बार अपने पर्सनल काम में वो थोड़ा प्रमादी हो सकता है, आलसी हो सकता है, लेकिन प्रोफेशनली वो कभी भी कमजोर नहीं है, क्योंकि दशम स्थान के अधिपति उच्च के होकर के व्यक्ति के ऊपर आ, कुल के मर्यादा का जो है वो संरक्षण करता बना देंगे, या फिर ये कह सकते हैं कि व्यक्ति गंभीर हो जाएगा, गंभीर वाणी का हो जाएगा। चंद्रमा बारह में बैठे, इस वजह से स्वास्थ्य कमजोर जरूर हो सकता है। वात से संबंधित, पीत से संबंधित, कुटुंब से संबंधित, भाई बहनों के सुख में थोड़ी सी कमजोरी ऐसा संभव है, या फिर वो हो या ना हो, हो के भी ना रहे या होने के बराबर भी ना रहे, या उनसे दूरी, मतभेद जैसी स्थिति बनती रहे। मेहनत व्यक्ति को करना पड़ता है।
इस चीज को मैं देख रहा हूं। मानसिक संतुलन, यहाँ पे चंद्रमा जो है वो चतुर्थ स्थान के अधिपति होकर के बारे में गए हैं। माता से कई बार सुख की स्थिति या घर से दूर जाने की स्थिति, अगर व्यक्ति जन्म स्थान से दूर चला जाए और जाकर के मेहनत करे, चाहे पढ़ाई के लिए हो, चाहे नौकरी के लिए हो, चाहे विवाह के लिए हो, तो ज्यादा अच्छा होगा। शुक्र यहाँ पे जन्म कुंडली में चतुर्थ स्थान को देख रहे हैं। ऐसी स्थिति में व्यक्ति के पास भवन, वाहन, सुख, समृद्धि, ये सब चीजें मिल जाती हैं, उसकी कोई कमजोरी और कमी नहीं देख रहा हूं। माता के साथ संबंधों को मैं थोड़ा कमजोर देख रहा हूं, क्योंकि यहाँ पे इस भाव से चतुर्थस्थ शनि राहु बैठे हैं, इस भाव से पीछे केतु का प्रभाव है, लेकिन फिर भी मिल जाएगा उसको, भवन वाहन का सुख मिल जाएगा क्योंकि पीछे गुरु बैठे हैं, लेकिन शत्रु की राशि में बैठे हैं, इस वजह से मशक्कत बाकी रहेगी, ये बात भी कहूंगा। मतलब सामान्यतया अगर यहीं पे मैं एक बात कह दूं तो शनि और राहु का यहां बैठना व्यक्ति को प्रोफेशनल बना रहा है, या फिर ये कह सकते हैं कि कई बार व्यक्ति जो है वो बहुत ज्यादा ऑथेंटिक हो जाता है, मतलब बिल्कुल फैक्ट बात करता है, बिल्कुल तपाक से बोलने वाला, उसको किसी भी बात में संकोच नहीं होता, और कंफ्यूजन भी दिमाग में लगातार बने रहते हैं केतु के लग्न में बैठने के कारण। कई बार दृष्टि जो होती है उसकी कमजोर सी हो जाती है या दूरदर्शिता कमजोर हो जाती है। वैसे लग्न मेष का है, इस वजह से व्यक्ति दूरदर्शी जरूर है, साहसी है, बल है, पराक्रमी है, मेहनती है, जो काम ठान ले उसको कर ले, जिद्दी है, गुस्सैल है, ऐसी स्थिति बनती है क्योंकि उसमें असंतुलन चंद्रमा भी पैदा कर रहे हैं। सूर्य भी जो है वो अष्टम में है, ये ठीक नहीं होता। तो अष्टम में सूर्य जो बैठेंगे वो व्यक्ति को कई बार यहाँ पे विपरीत परिस्थिति का निर्माण भी करेंगे। और वस्तुतः आप देखें तो संतान से दूरी, पंचम भाव के अधिपति होकर के अष्टम भाव में गए हैं, तो व्यक्ति के जीवन में विवाह वाले पक्ष को मैं बहुत ज्यादा अच्छा नहीं कहूंगा इस वजह से, क्योंकि वो त्रिक भाव के अधिपति के साथ बैठे हैं और जन्म कुंडली के चतुर्थ स्थान के अधिपति भी बारह में गए हैं, जिसपे इस कुंडली के marak ग्रह यानी कि शुक्र की दृष्टि पड़ रही है। इस वजह से कई बार व्यक्ति के जीवन में रोजगार प्राप्ति के लिए दूर जाना पड़ता है या रोजगार में संभावनाएं कम मिलती हैं। लेकिन गुरु की दृष्टि यहाँ पे जा रही है तो बहुत ज्यादा अच्छी नहीं है। गुरु की दृष्टि यहाँ के लिए अच्छी है, गुरु की दृष्टि यहाँ के लिए भी सामान्यतया सामान्य है, मतलब गुरु की एक दृष्टि अच्छी, बाकी दो दृष्टियां कमजोर, यानी कि यहाँ के लिए भी गुरु सामान्यतया बहुत अच्छे नहीं होंगे। मेहनत व्यक्ति को करवाए ज्यादा, पराक्रम का परिणाम देर से मिले, ऐसी स्थिति देख रहा हूं। और वात से संबंधित समस्याएं व्यक्ति को, वात और पित्त से संबंधित समस्या बनेगी। गुरु की दृष्टि यहाँ पे संतुलन पैदा करे, या फिर ये कह सकते हैं कि जब कभी दाम्पत्य में कुछ खटपट की स्थिति बने तो गुरु का प्रभाव थोड़ा सा ठीक होगा। हालांकि यहाँ पे शनि और राहु बैठे हैं, जिसमें राहु तेरह डिग्री के और शनि चौबीस डिग्री के हैं। राहु खुद के नक्षत्र में बैठ करके व्यक्ति के जीवन में यहाँ पे अच्छाइयां भी दे रहे हैं तो थोड़ी सी बुराइयां भी हैं। व्यक्ति को बेरोजगार नहीं रखेंगे, व्यक्ति खुद के बल पे काम करता है और साथ ही साथ अपने कंधे के ऊपर कई लोगों का भार भी वहन करता है, ऐसी स्थिति भी दिख रही है।
यहाँ पे शनि और राहु का प्रभाव, चलिए यहाँ पे गुरु शनि राहु का प्रभाव, केतु का प्रभाव पड़ गया और इसके ठीक पीछे म-, मंगल और ठीक आगे सूर्य और बुध। ससुराल धनवान मिले क्योंकि मंगल के इस भाव के ठीक आगे सूर्य और बुध बैठे हैं और मित्र की राशि में बैठे हैं, लेकिन विपरीत परिस्थिति भी बनेगी और व्यक्ति को प्रायः जो है वो दाग धब्बों के रोग से भी कई बार गुजरना पड़ता है। तो इस बात का ख्याल रखें कि सूर्य को अर्घ दिया जाए, आत्मबल को मजबूत करने के लिए रविवार को नमक का सेवन न करा जाए, गाय की सेवा करी जाए, ब्राह्मणों का पूजन किया जाए, घर में शिव जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए शिवलिंग रखा जाए, उनकी विधिवत पूजा करी जाए, शिव जी को दही अर्पित करा जाए, विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ किया जाए, आ, गणपति अथर्वशीर्ष का पाठ किया जाए। बुध की दशा इस कुंडली के लिए बहुत ज्यादा अच्छी जाते नहीं देख रहा हूं, क्योंकि बुध जो है वो विपरीत ही खाली बन रहे हैं और विपरीत विपरीत ही बन रहा है। इस वजह से व्यक्ति के वाणी का प्रभाव कमजोर हो, धन वगैरह तो मिल जाए, लेकिन व्यक्ति के वाणी के प्रभाव को कई बार बहुत ज्यादा तीखा बोल दे, उग्र बोल दे, खराब बोल दे, बुरा बोल दे, ऐसा बोलने वाला बना दे, तो उनको उस पर काम करने की आवश्यकता है। बोलने से पहले सोचना है, समझना है, किसको क्या बोल रहे हैं, ये बात ज्ञात होना जरूरी है। आपके जीवन में धर्म है, आपके जीवन में पूर्वजों का आशीर्वाद है, आपके जीवन में भाग्य का बल रहेगा और बिल्कुल सही समय पे भाग्योदय हो जाए। मतलब भाग्योदय विलंब से नहीं है, क्योंकि भाग्य के अधिपति भाग्य को देख रहे हैं और ये मेष लग्न की कुंडली के लिए मंगल, सूर्य और गुरु महत्वपूर्ण होते हैं। गुरु अगर यहां ना बैठ करके अगर यहां बैठ जाते तो और भी ज्यादा अच्छी बात होती, लेकिन वो शत्रुगत हो रहे हैं और यहाँ के अधिपति भी त्रिक भाव में है और दरअसल तीसरे भाव में पापग्रह अच्छे होते हैं, साहसी बनाते हैं, लेकिन तीसरे भाव में शुभग्रह थोड़े मिनिमाइज हो जाते हैं। इस कारण से यहाँ पे गुरु का प्रभाव थोड़ा कमजोर हो जाएगा। इस कारण से व्यक्ति कई बार अकेली संतति हो जाए, या कई बार अगर दो तीन संतति हो भी तो भी व्यक्ति कभी भी उसके दिमाग में ये बात नहीं आती है कि वो दो या तीन है। वो उसको हमेशा ये लगता है कि मैं राजा सी हूं, राजा के जैसी हूं या रानी के जैसी हूं, या मुझे सब कुछ मिलना चाहिए, मेरे हिस्से में किसी से बंटवारा नहीं हो, मैं अकेले ही जीवन सर्वस्व जीना चाहती हूं। इस तरीके का भाव ये गुरु यहाँ पे दे देंगे। दृष्टि बहुत ज्यादा अच्छी नहीं, पर ठीक है, सप्तम भाव पे गुरु की दृष्टि है तो वो कुछ अच्छा करेंगे जरूर। धर्म भाव पे बहुत अच्छी, लाभ भाव पे सामान्यतया सामान्य दृष्टि है, पर एक बात बहुत अच्छी है कि लाभ के अधिपति और इस कुंडली के लिए शनि अच्छे ना होकर के उच्च के होकर के व्यक्ति को प्रोफेशनलिज्म या प्रोफेशन में व्यक्ति को लाभ देंगे। व्यक्ति जिस चीज पे बना रहेगा, जो नौकरी करेगा, उस पे हमेशा उसको मेंटेन करना चाहेगा। अगर आप लग्नेश को देखते हैं तो यहाँ पे लग्नेश छठे भाव में जा रहे हैं और ये छह नंबर की राशि है। व्यक्ति को रोग होगा तो कई बार जो होता है वो, अ, नाभि के पास का क्षेत्र कमजोर होता है या प्रभावित करता है। साथ ही साथ व्यक्ति को रक्त से संबंधित समस्या से भी गुजरना पड़ता है। भाग्य में बल मंगल का रहेगा, क्योंकि भाग्य भाव पे इनकी दृष्टि मित्र की पड़ रही है, तो गुरु और मंगल दोनों का व्यक्ति वाणी से संबंधित, कंप्यूटर से संबंधित, तकनीक से संबंधित और बुद्धि लगा करके और मेहनत करके किसी भी तरीके से अगर हो सके तो वो अपने ज्ञान को प्राप्त कर लेता है। ऐसा इसलिए क्योंकि द्वितीय भाव से वो पंचमस्थ हैं और भाग्य भाव पे उनकी दृष्टि है। द्वितीय भाव आरंभिक शिक्षा का होता है, प्रारंभिक शिक्षा का होता है और यहाँ जो है वो बुद्धि के विकसित होने का भाव देखा जाता है। अष्टम भाव व्यवहार का है, सूर्य और बुध व्यक्ति को बुद्धिमान व्यवहार वाला और अच्छे नेचर वाला ही बनाएंगे। और दरअसल व्यक्ति समाज में कई बार वाहवाही लूटने वाला भी होता है और समाज में अपने घर परिवार का नाम रोशन करने वाला भी होता है। सूर्य अष्टम भाव में बैठे हैं, जो जन्म कुंडली में पंचम के अधिपति हैं, संतान से व्यक्ति की बनती नहीं है या कई बार व्यक्ति खुद ही हमेशा जीवन भर बचपना करता रहता है और उसके सामने जो बच्चे होते हैं वो कभी बड़े होते ही नहीं हैं या स्वयं ही वो व्यक्ति खुद को बच्चा मानता रहता है, उसके अंदर का बचपना कभी भी खत्म नहीं होता है। गुरु और चंद्रमा का केंद्र में होना ये इस कुंडली के लिए अच्छी बात हो सकती थी और भी ज्यादा, लेकिन वो थोड़ी कमजोर हो रही है क्योंकि दोनों ही त्रिक भाव में या दुह स्थान में बैठे हैं। क्लियर है? चंद्रमा की दृष्टि यहां, मंगल यहां बैठे हैं, चंद्रमा के ऊपर मंगल का प्रभाव जो लग्नेश है, लग्न के ऊपर सुख भाव के अधिपति लग्नेश के ऊपर चंद्र मंगल के ऊपर चंद्रमा की दृष्टि जाएगी जो चंद्रमा रेवती के बैठे हैं। अब जरा ध्यान से समझिए, तो चंद्रमा रेवती के जिसके अधिपति बुध अष्टम में जाकर के व्यक्ति को बुद्धिमान तो बना रहे हैं, पर व्यक्ति जो है वो गुप्त तरीके से कई बार काम करे तो ज्यादा बढ़िया हो। और ये व्यक्ति अगर अपने रणनीति के बारे में, मतलब जैसे कि आप जो भी तैयारियां कर रहे हैं, जिस विषय को भी लेकर के आपके दिमाग में जो धारणाएं बनी हुई हैं, उसके बारे में कभी किसी से चर्चा ना करिए। मतलब मेरे कहने का ये है कि आप, आपकी जो डिप्लोमेसी है वो सामने वाले को दिखनी नहीं चाहिए। मतलब आप जो कर रहे हैं उसके बारे में किसी को बताने की कोई आवश्यकता मैं महसूस नहीं करता हूं और ना ही ये कुंडली आपको इजाजत देती है। मतलब आपकी जो तैयारी है वो बिल्कुल ही गुप्त तरीके से हो, आप जो कर रहे हैं वो बिल्कुल किसी को ना बताएं, ऐसा ढिंढोरा पीटने वाला कोई प्रभाव नहीं होना चाहिए। ये बुध यही इशारा कर रहे हैं। पंचम भाव के अधिपति और चंद्रमा का बारह में जाना, गुरु का तीसरे भाव में जाना और मंगल का छठे भाव में जाना इस कुंडली को कमजोर कर रहे हैं। लेकिन चूंकि गुरु और मंगल एक दूसरे से केंद्र में हैं, चंद्रमा और मंगल एक दूसरे से सप्त सप्तम में बैठे हैं और गुरु जन्म कुंडली में लाभ को और भाग्य को देख रहे हैं, तो व्यक्ति पढ़-, पढ़ाई के लिए, मेहनत के लिए, अ, और जो अंक पाना चाहता है उसमें वो जितनी मेहनत करेगा उसको उतने अंक मिल जाते हैं। मतलब आप अगर 50 के लिए मेहनत करेंगे, आप कभी भी ये शिकायत अपने माता-पिता से नहीं कर सकते कि मैंने मेहनत करा था पर मुझे मिला नहीं। ये बहाना नहीं चलेगा, क्योंकि आपकी कुंडली ये कह रही है कि आप जितने मेहनत करेंगे उतना आपको मिलेगा। तो आपको इस बात से मैं बिल्कुल ही श्योरिटी देना चाहता हूं कि आपकी कुंडली उतनी दे देगी जितना आप करेंगे। बिल्कुल क्लियर बोल रहा हूं, इसमें कोई ज्योतिषीय भाषा का मैं प्रभाव नहीं रखता कुंडली में प्राय।
आप अगर जन्म कुंडली में यहाँ पे शनि राहु को देख करके अगर घबरा रहे होंगे तो ऐसा डरने की कोई बात नहीं है, क्योंकि नवांश कुंडली में यहाँ के अधिपति मंगल चंद्रमा जैसे ग्रह के साथ बैठ करके और राहु शुक्र के साथ बैठ करके बुध यहाँ पे व्यक्ति को थोड़ा ढूलम ढूल बनाएंगे, लेकिन गुरु यहाँ पे शनि के साथ बैठे हैं, लग्न में शनि की उच्च राशि बनी है, यहाँ के अधिपति शुक्र जन्म कुंडली में चतुर्थस्थ मित्र की राशि में और गुरु से प्रभावित। लेकिन चूंकि यहाँ पे तुला राशि की कुंडली बनेगी और गुरु यहाँ पे छठे भाव के अधिपति होकर के कई बार विपरीत बनाएंगे और यहाँ पे शुक्र और शनि का परिवर्तन होना, लेकिन पंचमे चतुर्थ भाव के अधिपति का अष्टम भाव के अधिपति के साथ का परिवर्तन या लग्नेश के साथ का परिवर्तन कई बार जातक के जीवन में सुखद एहसास कराने वाला भी होगा और साथ ही साथ थोड़ी बहुत उसमें व्यय की स्थिति भी रहेगी। हो सकता है कि कई बार व्यक्ति को जीवन में हमेशा ही घर से दूर रहने की इजाजत मिलती रहे या व्यक्ति घर से दूर रहे। अगर व्यक्ति घर से दूर रहेगा तो ही ज्यादा अच्छी बात होगी, अगर वो नजदीक रहेगा तो कई बार उसका मन ना लगे या व्यक्ति कई बार मन ना लगने की शिकायतें करता रहे। इस कुंडली में यहाँ लग्न के अधिपति जन्म कुंडली में चतुर्थ में बैठ करके और आगे सूर्य को बिठाए हैं, जहां पे सूर्य जो होते हैं वो लाभ के अधिपति होकर के पंचम भाव में बैठ करके व्यक्ति का पति नामी हो, नाम कमाने वाला हो, यशोवान हो, कीर्तिमान स्थापित करने वाला हो। साथ ही साथ व्यक्ति का पति अगर मकर लग्न का हो, साथ ही साथ अगर व्यक्ति का पति अगर मीन लग्न का हो या इन्हीं राशियों का हो, इस कुंडली के लिए 9 अंक अच्छा हो, 11 अंक अच्छा हो, 5 अंक अच्छा हो, पर सबसे अच्छा 5 अंक। साथ ही साथ व्यक्ति के लिए धनु राशि, सिंह राशि, कुंभ राशि, ये राशियां अच्छी होंगी। इस व्यक्ति की कुंडली के स्थिति में लग्न भरणी नक्षत्र का बना है, 21 डिग्री का है, ठीक बना है। लग्न के अधिपति या लग्न के अधिपति जो मंगल है वो जन्म कुंडली में शुक्र के साथ नवम पंचम के संबंध में है। अब जरा गौर करिए तो लग्न के अधिपति मंगल और सप्तम के अधिपति शुक्र, ये दोनों एक दूसरे से नवम पंचम। इसका मतलब है कि मंगल और शुक्र की दशाएं जातक के जीवन में अच्छाई रखने वाली होंगी, लेकिन कमजोर कहां बीतेगा? बुध में मंगल आएंगे तब, या बुध में जब सूर्य आए तो थोड़े बहुत कष्ट की स्थिति बनती है। वैसे व्यक्ति के जीवन में मैं स्वास्थ्य को और अगर टोटल तरीके से अगर एक ही बात यहां बीच में कह दूं तो एक सामान्य जीवन से थोड़ा ऊपर व्यक्ति की कुंडली जा रही है। सामान्यतया बेहतर ही कहूंगा, उसको लेकर के बहुत ज्यादा चिंता करने की बात नहीं है। इस व्यक्ति की कुंडली में शनि उच्च के हैं, व्यक्ति स्टेबल रहेगा, वो कभी भी जिस स्थिति को प्राप्त कर लेगा उस स्थिति से कभी भी नीचे नहीं जाएगा। मतलब आरंभ होने के बाद आपने कई बार कई लोगों को ऐसा देखा होगा जो नीचे गिर जाते हैं, ये व्यक्ति ऐसा नहीं होगा। यह स्टेबिलिटी अपने जीवन में और निरंतरता इसके जीवन में बनी रहेगी। कर्म क्षेत्र कभी भी प्रभावित नहीं है। दशम स्थान में शुक्र बैठ करके व्यक्ति को पदासीन, पद पर आरूढ़ बनाने वाला। लग्न के अधिपति जन्म कुंडली में छह घर आगे हैं। यहां से छह घर आगे आप देखेंगे तो शनि की राशि बनती है, और अगर उसको आप लग्न में देखते हैं तो ऐसी स्थिति में व्यक्ति जो होता है वो दार्शनिक स्वभावों का धारण करने वाला होता है। उसके जीवन को देखने का नजरिया, उसके जीवन को समझने का तरीका और लोगों से बिल्कुल अलग है। और ये व्यक्ति जो है वो दूसरों के समस्याओं को कई बार अपना मान करके और सामाजिक स्तर पे अपने बुद्धि को बहुत ही ज्यादा प्रखर रखता, रखता हुआ, समाज की सेवा करता हुआ, धर्म के लिए कुछ करने की इच्छा रखने वाला होता है। मानी होता है, अभिमानी होता है, गुणी होता है, गुण संपन्न होता है। व्यक्ति जो होता है वो चारित्रिक हीनता का प्रभाव कभी भी कमजोर नहीं है। व्यक्ति की कुंडली में गुरु और सूर्य जन्म कुंडली में षडाष्टक में है, ये कमजोरी यहां दिख रही है। यहां पे सूर्य जो है वो जन्म कुंडली में जो बने हुए हैं वो बने हैं लग्न मतलब त्रिकोण में, जो कौन है? जन्म कुंडली के लाभ के अधिपति, यानी कि व्यक्ति के जीवन में लाभ है। दाम्पत्य के सूत्र में बंधने के बाद व्यक्ति को कमजोर नहीं देख रहा हूं, पर कुंडली मिलाकर के अवश्य ही विवाह करने की स्थिति बनती है। व्यक्ति मांगलिक तो नहीं है, लेकिन चंद्र कुंडली से मांगलिक अवश्य है, क्योंकि चंद्रमा से सातवें मंगल जा रहे हैं। अगर मैं एक बात और कहूं तो इस कुंडली के लिए मंगल मांगलिक होने का कोई भी खराब दोष पैदा नहीं करेंगे, क्योंकि मंगल जो है वो उत्तरा फाल्गुनी के बैठे हैं, सूर्य जो है वो जन्म कुंडली में अष्टम में बैठे हैं। इस वजह से व्यक्ति को कई बार उदर रोगी बना सकते हैं। पेट की समस्याएं व्यक्ति को प्रभावित कर सकती हैं। संतान से व्यक्ति को कई बार कष्ट झेलना पड़ सकता है। कई बार संतान से वैचारिक मतभेद संभव है। व्यक्ति की बुद्धिमानी कई बार गुप्त तरीके से होती है, वो कई बार अपना संपूर्ण जो है वो नहीं दे पाता है। मेहनत करने के बाद भी व्यक्ति को कई बार जो चीजें होती हैं वो ऐसा लगे, जैसे मैंने शुरू में कहा था कि मेहनत करे तो सूर्य और बुध की दशाएं व्यक्ति के जीवन में थोड़ी बहुत कष्टदायक हो सकती हैं। मंगल की दशा अच्छी जाएगी, पर व्यक्ति के जीवन में कोई भी काम एक बार में ना हो तो दूसरी बार में ना हो तो तीसरी बार में फाइनल हो जाता है। व्यक्ति पदधारी है, शुक्र बैठे हैं, शनि बढ़िया बैठे हैं, दशम स्थान का अधिपति उच्च का होकर के लक्ष्मी संपन्न योग बना रहा है। धन भाव के अधिपति का पंचमस्थ जाना व्यक्ति को कुटुंब का सुख मिल सकता है, लेकिन धन भाव में चंद्रमा की उच्च राशि और यहां से वो तृतीयस्थ एकादश में बैठे हैं तो धन का लाभ भी व्यक्ति को मिलेगा। गुरु और चंद्रमा अगर और भी ज्यादा बढ़िया बैठे होते तो ये कुंडली और भी ज्यादा सटीक हो सकती थी। और मैंने जो संपूर्ण बात कही थी कि सामान्य से दस फीसदी ऊपर, इसका मतलब यह है कि इसी को देख करके मैंने कहा था, क्योंकि गुरु जो है वो जन्म कुंडली में गौर करिए राहु से प्रभावित हो जा रहे हैं और वो नहीं बनना चाहिए था, वो नहीं होना चाहिए था, क्योंकि गुरु कभी भी, आप जरा गौर से देखिए तो गुरु वक्री हैं चौबीस डिग्री के, इनका संपूर्ण प्रभाव यहीं का मिलेगा। और आप जरा गौर करिए तो अगर उस पर राहु की दृष्टि पड़ेगी तो निसंदेह व्यक्ति को मेहनती तो बनाएंगे, निसंदेह व्यक्ति का कम्युनिकेशन अच्छा होगा, अपने बुद्धि के बल पर व्यक्ति जरूर धन कमा लेगा, ये बात भी दिख रही है। वो कभी भी भटकेगा नहीं और कभी भी अपने स्थिति को लेकर के उहापोह में नहीं रहेगा। कंफ्यूजन थोड़ी-थोड़ी सबको होती है, वो ग्रह का प्रभाव होता है, पर ये बुध के अष्टम में जाने के कारण थोड़ी सी कमजोरी बन रही है। चंद्रमा बारह में ठीक नहीं होते, इस वजह से व्यक्ति को शिव जी की पूजा खूब करनी चाहिए। हनुमान जी के हनुमान चालीसा का पाठ व्यक्ति से अवश्य ही करवाना चाहिए। इनकी कुंडली के लिए पूर्व दिशा बहुत अच्छी रहेगी। इनकी कुंडली के लिए बाहर जाने का योग भी मैं बहुत अच्छे तरीके से देख रहा हूं। शुक्र की दशा चल रही है, अभी तो ये दशा 2041 तक चलेगी और शुक्र के ही दशा में व्यक्ति के जीवन में मैं अगर देख रहा हूं तो व्यक्ति के जीवन में शुक्र की दशा में कुछ, अ, समस्याएं भी बनेंगी, जैसे 2027 से 28 तक कुछ समस्या जो है वो जन्म कुंडली में 2025 से 27 तक कुछ स्थिति बन रही है। मैं इनकी कुंडली में अभी थोड़े बहुत, अ, जो है वो कमजोरीपन के एहसास को देख रहा हूं। अभी आपको इनको कम से कम 2027 तक इन पे प्रेशर क्रिएट करके चलना होगा, ये अभी आपको इन पे ध्यान देना होगा। 27 के बाद आप थोड़ी-थोड़ी ढील इनको दे सकते हैं। एक बात और कहूंगा, अगर एक बार व्यक्ति गड़बड़ आएगा जब, तो वो 28 से 31 तक, मतलब अभी आपको 9 साल, ये अभी 2022 है, अभी 9 साल टोटली आपको इनका ख्याल रखना होगा, आप अगर माता जी हैं तो। और निसंदेह उसके बाद चीजें पटरी पे आने लगेंगी, व्यक्ति गंभीर हो जाएगा। गंभीरता है पर चंचलता भी है, क्योंकि मैं अगर समझ रहा हूं तो यहाँ पे सूर्य और बुध का जाना व्यक्ति के रिसर्च के क्षेत्र को, व्यक्ति को अनुसंधान के क्षेत्र में जाने के लिए, वैज्ञानिकता के क्षेत्र में जाने के लिए और व्यक्ति को पदस्थ अधिकारी बनने के लिए, उच्च शिक्षा के क्षेत्र में जाने के लिए ये योग बड़ा लाभकारी सिद्ध हो सकता है। व्यक्ति वाणी से संबंधित कोई भी काम कर सकता है। हार्ड, अ, कई बार जब जैसे होता है किसी को, अ, सॉफ्टवेयर से संबंधित भी, अ, व्यक्ति जो है वो काम कर सकता है। शनि है और जन्म कुंडली में बुध जो है वो अपने ही नक्षत्र में बैठे हैं। सूर्य और बुध का ज्येष्ठा नक्षत्र में बैठना व्यक्ति को बुद्धिमान बनाने वाला हो सकता है। साथ ही साथ व्यक्ति बहुत ही एकदम बिल्कुल कारगर होता है, जिस चीज को वो फोकस कर दे उसको बिना प्राप्त किए नहीं रहता है। ये बात यहां तक रही। अब जरा आपको और भी निकट निकटता से ला करके आपके इनके करियर को समझाता हूं, थोड़ा समझने का प्रयास करिएगा। लग्न के अधिपति जन्म कुंडली में मंगल बनते हैं, क्लियर है। वो जन्म कुंडली में नीच के बैठे हैं, जिनका नीच भंग चंद्रमा कर दिए, क्लियर है। और लग्न को एक तरफ, अ, शुक्र और दूसरे तरफ बुध बैठे, यानी कि लग्न को, अ, नर्चर कर रहे हैं। इसका मतलब क्या बनता है? इसका मतलब यह है कि व्यक्ति के जीवन में आरंभ में थोड़ी सी मशक्कत तो दिखेगी, लेकिन वो पूरे टाइम नहीं रहेगी, थोड़े दिन में ठीक हो जाएगी, मतलब काम पटरी पे आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे इनका नीचभंग हुआ और लग्न को शुभ कर्तरी लगा। और साथ ही साथ अब जरा ध्यान से समझिए, यहाँ पे जब आप दशम स्थान को देख रहे हैं तो यहाँ पे चंद्रमा और केतु का ग्रहण, अगर हम थोड़ा सा उसको बूस्टअप कर देंगे तो ये व्यक्ति अपनी पटरी पकड़ लेगा और फिर वो लाइनअप हो जाए। यहाँ पे गुरु और राहु बैठे हैं जो कुंभ राशि का व्यक्ति कई बार अपने मन का करना चाहेगा कि नहीं मैं ये करूं, नहीं मैं ये करूं, तो उसको पहले सेटिस्फैक्शन या फिर पूरे तरीके से उसको क्या बोलते हैं, एक अंग्रेजी में शब्द है, डिटर्मिनेशन, हाँ, डिटर्मिनेशन के साथ व्यक्ति को इस बात पे फोकस करना चाहिए कि मैं जो व्यवसाय चुन रहा हूं या जिस कैरियर में जाना चाह रहा हूं वो कितना सही है और मैं उसमें कितना खरा उतर सकता हूं। क्योंकि ऐसी स्थिति यहां पे दिख रही है कि व्यक्ति अगर ज्यादा दिमाग लगाने वाले क्षेत्र में जाएगा तो ज्यादा काम करेगा, जहां पे सोचना ज्यादा हो, जहां पे बहुत ज्यादा दिमाग लगाना हो, ऐसे क्षेत्र में जिसको पहले किसी ने किया ना हो, नई चीजें बनाना, क्रिएटिविटी। जन्म कुंडली में पंचम भाव के अधिपति जो है वो सूर्य अष्टम में बैठे हैं। प्रोफेसर, लेक्चरर, बैंकिंग, सॉफ्टवेयर के क्षेत्र में व्यक्ति जा सकता है, फाइनेंस के क्षेत्र में जा सकता है। ऐसी स्थितियां बनती हैं। व्यक्ति जो है वो भारी मशीन के पास बैठ करके काम कर सकता है या भारी मशीन को ऐसा कुछ दे दे मैकेनिज्म जिसके थ्रू भारी मशीन अपने आप काम करती रहे। मतलब एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग, उसके बाद बड़े-बड़े जो मशीन बनते हैं जो प्रायः जिनका केंद्र होता है वो सॉफ्टवेयर से चलता है, ऐसे क्षेत्रों में व्यक्ति काम कर सकता है। कुछ ना बने तो व्यक्ति जो है वो पढ़ाने के क्षेत्र में भी जा सकता है, रिसर्च के क्षेत्र में भी जा सकता है। हायर एजुकेशन व्यक्ति का अच्छा देख रहा हूं क्योंकि मंगल अष्टम भाव के अधिपति होकर के चंद्रमा को और लग्न को भी देख रहे हैं। गुरु से केंद्र में है, शिक्षकीय गुण भी व्यक्ति के पास है। व्यक्ति का कम्युनिकेशन अच्छा होगा, व्यक्ति बोलेगा तो सब सुनेंगे क्योंकि वाणी भाव पे सूर्य और बुध का प्रभाव है। शनि उच्च के हैं, गंभीर है। अगर व्यक्ति अपना काम भी करना चाहे तो पत्थरों से जुड़ करके और हार्डवेयर से जुड़ करके कोई भी काम कर सकता है। अगर पढ़ाना हो तो इस क्षेत्र में जिसमें बैठ करके काम करना हो, और अगर व्यवसाय करना हो तो गंभीर चीजों का व्यवसाय करें। क्लियर है? अब ग्रह के षड़बल पे बात करूं तो सबसे कमजोर इस कुंडली में सूर्य बन रहे हैं। मैं इसी बात को लेकर के चिंता में हूं कि सूर्य को कैसे भी इनकी कुंडली में ठीक करना है। तो मैं समझता हूं कि जितनी भी चीजें मैंने कही हैं, सूर्य का 108 नाम जो महाभारत के वन पर्व से लिया गया है, अगर वहां से आपको कहीं मिल जाए कि सूर्य का 108 कौन-कौन सा नाम होता है, आप उसको जुगाड़ करिए, उसका पाठ पढ़वाइए। और साथ ही साथ व्यक्ति को आ, राजा दुष्यंत की कथा और वसुंधरा जो थी, राजा दुष्यंत की कथा, आ, उनकी कथा इनको जरूर ही अभिज्ञान शाकुंतलम उसका पाठ भी करते रहना चाहिए, या व्यक्ति को गीत गोविंद का पाठ भी एक अध्याय या एक पद ही व्यक्ति पढ़ लिया करे। अपने घर में गीत गोविंद मंगाइए। ये बात इतनी है। व्यक्ति के जीवन में गीता जी का भी अध्ययन और अध्यापन जरूर बना रहे, क्योंकि सूर्य और गुरु जब षडाष्टक में चले जाते हैं और चंद्रमा पे मंगल का प्रभाव पड़ जाता है, सूर्य अच्छे भाव में नहीं बैठे होते हैं, हालांकि लग्न पे शनि का प्रभाव है तो व्यक्ति कभी भी गलत और निंदनीय नहीं होगा, कुकृत्य नहीं करेगा, पर फिर भी मैं थोड़ा डरूंगा जरूर, क्योंकि गुरु भी शत्रु के घर में है और सूर्य भी अष्टम भाव में है। तो ऐसी अवस्था में व्यक्ति जो है, और गुरु यहाँ भी अष्टम में है, सूर्य यहाँ भी थोड़े से क्रूर बना रहे हैं, यहाँ तो गुरु आ रहे हैं, राहु के साथ हैं, गुरु राहु के संपर्क में है, इस वजह से व्यक्ति गलत संगति में ना जाए। इस वजह से उसको गीता जी का, उस वजह से व्यक्ति को गणपति अथर्वशीर्ष का, इस वजह से व्यक्ति को गणपति संकट नाशक स्तोत्र का, इस वजह से गणपति गणेश जी की आराधना और गणेश जी के मंत्रों का जप, ताकि उसकी बुद्धि विकसित होती रहे, चपलता को प्राप्त ना करे और व्यक्ति चंचल नेत्रों का न बने। इस कुंडली की कमजोरी चंद्रमा का बारहवें जाना, इस कुंडली की दूसरी कमजोरी सूर्य का आठवें जाना। इस कुंडली के भाव में अगर देखें तो ये भाव ठीक बन रहा है, ये भाव ठीक बन रहा है। चतुर्थ स्थान, सप्तम स्थान के अधिपति और द्वितीय स्थान के अधिपति का व्यक्ति कई बार कुछ ना करे तो अपना व्यवसाय भी बहुत अच्छा कर सकता है, ये बात भी मैं देख रहा हूं। ग्रहों के डिग्री के आधार पर सूर्य बढ़िया परिणाम अति मित्र की राशि में बैठे हैं, अति मित्रता का भाव है। 25% का परिणाम इनकी कुंडली में सूर्य चंद्रमा 25%। मंगल जो है वो कमजोर हो रहे हैं, वृद्ध अवस्था को प्राप्त करेंगे और वो डिग्री में जो है वो क्योंकि 8 डिग्री के हैं और साथ ही साथ उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र में बैठे हैं, पुनर्वसु नक्षत्र का गुरु व्यक्ति के जीवन में धर्म धारण करवाने वाला बनेगा। 25% का परिणाम गुरु मंगल करेंगे। बुध और जो है वो जन्म कुंडली में संपूर्ण परिणाम करेंगे। इसका मतलब है कि हमें बुध की दशा में व्यक्ति पे विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता होगी। व्यक्ति कहीं बाहर ना जाए, यात्रा न करे, बुध की दशा में व्यक्ति गलत निर्णय न ले, ये बात भी दिखती है। बुध की दशा इस कुंडली में कमजोर जा सकती है क्योंकि तीसरे और छठे के अधिपति हैं। शुक्र की दशा व्यक्ति के जीवन में अभी आपको ध्यान रखने की आवश्यकता में मैं कह रहा हूं। इस कुंडली में शुक्र की दशा, शनि की दशा और बुध की दशा पे ध्यान देना है। बाकी शनि की दशा ठीक है, उनको वो खराब नहीं होने देगी, शनि ठीक है, शनि बढ़िया बैठे हैं, मृतप्राय है, इस वजह से वो ठीक ही है, खराब नहीं है। अगर एकादशवें भाव का अधिपति शुक्र इनकी कुंडली में मृतप्राय है, शनि मृतप्राय है, राहु और केतु की दशाएं इनके जीवन में अच्छाइयां देने वाली होंगी। व्यक्ति बल करेगा, कुछ प्राप्त करेगा, नई जो है वो परिणति प्राप्त होती है, लाभ मिलता है और व्यक्ति के जीवन में जो भी चीज प्राप्त होगा वो राहु की दशा में भी व्यक्ति प्राप्त कर सकता है। लग्न पे भी जन्म कुंडली में व्यक्ति को कंफ्यूजन पैदा करते हैं, ये ऐसी स्थिति बनेगी। पर यहाँ के लिए मतलब राहु की जो दो दृष्टियां हैं वो अच्छी जा रही हैं, गुरु की जो दो दृष्टियां हैं वो कमजोर जा रही हैं, एक सामान्य, दूसरी अच्छी और पहली थोड़ी सामान्य, मतलब ये दोनों कमजोर सी, ये अच्छी। मंगल की जो दृष्टि है वो ये यहाँ पे अच्छी जा रही है, धर्म के लिए, अध्यात्म के लिए, धार्मिक पद प्रतिष्ठा के लिए, भाग्योदय के लिए, भाग्य के लिए ये अच्छी रहेगी। पर मंगल की सातवीं दृष्टि यहाँ भी अच्छी रहेगी। व्यक्ति संतुलित होकर के व्यय करता है, उसका व्यय असंतुलन में नहीं है, मतलब वो सोच समझ करके व्यय करेगा, ऐसी स्थिति है, वो खर्च बेवजह का नहीं करेगा। मंगल का प्रभाव यहाँ पे है, व्यक्तित्व को धनी बनाएगा, स्वास्थ्य ठीक रखेगा। मंगल छठे में गए हैं, थोड़ी बहुत स्वास्थ्य में तो सामान्यतया समस्या रहेगी। व्यक्ति के जीवन में अगर शत्रु हैं तो व्यक्ति अपने बल पे, अपने बुद्धि, पराक्रम और यश के बल पे, अपनी पहचान के बल पे उन शत्रुओं का दमन कर देता है। शत्रुओं से डरने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इस भाव से केंद्र में गुरु बैठे हैं, इस भाव से तृतीयस्थ सूर्य बैठे हैं, इस भाव के ठीक आगे शनि राहु बैठे हैं। व्यक्ति का शत्रु कभी कुछ बिगाड़ नहीं सकता है, इतनी सी बात है। आपकी कुंडली में शुक्र शनि मृतप्राय और शुक्र शनि मृतप्राय, गुरु भी मृतप्राय ही हो रहे हैं। तो इस वजह से मैं ये बात कहूंगा कि व्यक्ति के जीवन में गाय की सेवा बने, गीता जी का अध्ययन अध्यापन बने, धार्मिकता का प्रभाव बने। गुरुवार का व्यक्ति जो है वो गुरुवार को भी नमक छोड़ सकता है। मंदिर का दर्शन जाना चाहिए, व्यक्ति को मंदिर धोने का काम करना चाहिए। एकादशी के दिन रोटी और रविवार को नमक, ये जीवन में लागू कर दीजिए और ये बहुत आवश्यक होगा। दाम्पत्य के लिए अगर बता दूं तो दाम्पत्य में इनकी उनकी कुंडली में मंगल जो है वो सप्तम भाव के अधिपति होकर के शुभग्रह चंद्रमा के साथ, लेकिन केतु से दृष्ट, इस वजह से थोड़ा बहुत सामान्यतया थोड़ी बहुत समस्या रहेगी। पर यहाँ पे शुक्र बैठे हैं, भौतिकीय संसाधन की कमी नहीं होने देंगे और साथ ही साथ व्यक्तित्व में सुख है तो वो कमजोर नहीं है, पति प्रेम करने वाला रहेगा, क्योंकि आगे गुरु बैठे हैं तो पीछे चंद्रमा भी बैठे हैं और आगे शनि बैठे हैं तो पीछे मंगल भी बैठे हैं, मिला लेना जरूर चाहिए। यहाँ पे चंद्रमा के साथ यहाँ पे भी चंद्र मंगलिक बन रहे हैं, ऐसी स्थिति बन रही है। मंगल वर्गोत्तम है, इस वजह से वो ना चाहते हुए भी कई बार अच्छे परिणाम देगा, जो व्यक्ति को साहसी बनाएगा और व्यक्ति को ढाढ़स में रखने वाला बना देता है। लग्नेश यहाँ पे जन्म कुंडली में छह नंबर में, यहाँ भी जो तुला राशि के मंगल बनते हैं, यहाँ पे छह नंबर में बैठे हैं, अच्छा बारह नंबर की राशि में यहाँ पे भाव से वर्गोत्तम है और यहाँ पे लग्नेश जो है वो जन्म कुंडली में बनते हैं मीन राशि के, तो यहाँ से वो ज्यादा अच्छे बने हैं। यहाँ पे चंद्रमा की दृष्टि अच्छी बन रही है, यानी कि चंद्रमा यहाँ पे इस भाव में बल देंगे, साहसी बनाएंगे, व्यक्ति को अपने मित्रों से और अपने शत्रुओं से संतुलन बनाने वाला बना देंगे। यहाँ पे मंगल छठे भाव में चंद्रमा के साथ व्यक्ति को कभी भी अर्थ की हानि नहीं होती है, धन नुकसान में नहीं जाता है। शेयर, सट्टेबाजी, lottery आदि से भी व्यक्ति धन कमा सकता है, सूद पे भी पैसे चला सकता है, व्यक्ति टेबल के नीचे से घुसखोरी से भी पैसे कमा सकता है। ऐसी स्थितियां देख रहा हूं। पर चंद्रमा अगर बारहवें हैं और उनके पास बल है, इस वजह से एक तरीके से मैं ये बात कहूंगा कि मन कभी-कभी अपवित्र रहे, ऐसा हो सकता है, मन न लगने की शिकायत व्यक्ति करता रहे, पर उसमें मंगल का प्रभाव है, इस वजह से उसमें साहस रहेगा, बल रहेगा, व्यक्ति डिप्रेस नहीं होगा, ये बात है। ये तो इतनी बात बताई मैंने, दशमांश कुंडली मैंने बता दी, कर्म क्षेत्र ठीक है। नवांश कुंडली में थोड़ी सी सुगबुगाहट मैं कमजोरी वाली देख रहा हूं, क्योंकि गुरु का प्रभाव शुक्र को देख रहा है तो ठीक ही भी होगा, लेकिन नीच की दृष्टि है और वो बहुत अच्छे नहीं बैठे हैं, तो कभी-कभी व्यक्ति को पेट का रोगी और हड्डियों का दर्द, ऐसी संभावनाएं विकसित होते देख रहा हूं। ये आपकी कुंडली है। अब इस कुंडली में मैं और भी निकटता से अगर देखूं तो डी सेवन चार्ट पे अगर चर्चा करूं तो व्यक्ति की कुंडली में संतति का सुख मिलेगा, हो सकता है थोड़ा लेट हो, ऐसी स्थिति बन रही है। व्यक्ति की कुंडली में संपूर्ण तरीके से अगर मैं कहूं तो थोड़ी बहुत मशक्कत जीवन में हमेशा बनी रहेगी, थोड़ी बहुत जो है वो प्रति-, प्रतियोगिता हमेशा बनी रहेगी, पर व्यक्ति पराक्रमी होगा। कुछ भी हो जाए व्यक्ति का मन अशांत नहीं है, यहां को छोड़ करके।
मतलब एक लेवल में आने के बाद, एक वक्त के बाद, जैसे बयालीसवें वर्ष के बाद, चालीसवें वर्ष के बाद व्यक्ति धीरे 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 स्थायित्व को प्राप्त करता जाता है। आयु अच्छी होती है क्योंकि लग्न को शनि देख रहे हैं, गंभीरता अच्छी होती है क्योंकि लग्न को शनि देख रहे हैं, पर कंफ्यूजन राहु दे सकते हैं। इस वजह से राहु की दशा में व्यक्ति को नई मित्रता नहीं करनी चाहिए और किसी के पास साथ भी बहुत ज्यादा निकटता का भाव नहीं रखना चाहिए। मंगल का संबंध जन्म कुंडली के अष्टम भाव से है क्योंकि वो वहां के अधिपति हैं, लग्न के अधिपति होकर के छठे में बैठे हैं। शत्रुता ना पालें, सबको मित्र बना करके चलें, लेकिन किसी पे बहुत ज्यादा भरोसा भी ना करें, क्योंकि आप जातिका हैं तो मैं ये प्रायः जातिकाओं को कहता हूं कि यात्रा में किसी पे भरोसा ना करें। आजकल का समाज जो है वो ये कहने की इजाजत नहीं देता है। और मैं समझता हूं कि आप अच्छी हैं, आप प्रबुद्ध हैं, आप मजबूत हैं, आपका स्वास्थ्य ठीक है, आपकी कुंडली में वेशी योग बना है, धन योग बना है, राजलक्ष्मी योग बना है, कई प्रकार से आपकी कुंडली में गुरु यहाँ बैठे एक, शनि यहाँ बैठे दो, मंगल यहाँ बैठे तीन, एक यहाँ सूर्य बुध बैठे चार, यहाँ शुक्र बैठे पांच, यहाँ छह ग्रह बैठे, मतलब बारह भावों में से छह भाव में अगर ग्रह बैठे हों तो कुंडली कमजोर नहीं होती है, साहसी होती है। कुंडली को मूलभूत तरीके से अगर समझते हैं तो यहाँ गुरु का बैठना ठीक नहीं है, यहाँ मंगल का बैठना ठीक है, यहाँ पे सूर्य का बैठना ठीक होगा, पर ये एक अलग तरीके से ठीक नहीं है व्यक्ति के नेचर के लिए, व्यक्ति के पिता के साथ संबंधों के लिए और व्यक्ति के बुद्धिमान होने के लिए। पर उनकी वाणी बड़ी प्रबुद्ध होती है। पिता भाव ठीक है, पिता भाव बहुत अच्छा है, माता से थोड़ी सी कमजोरी या माता से थोड़ा सा प्रभाव जो है वो कमजोर देख रहा हूं, क्योंकि शनि की दृष्टि है यहाँ पे। चल अचल संपत्ति तो व्यक्ति खड़ा कर लेगा, उसमें कोई समस्या नहीं है, भवन, भूमि, वाहन, इन सब चीजों का सुख व्यक्ति को मिल जाएगा, लेकिन देर भी हो सकता है। नौकरी वगैरह की स्थिति बन रही है क्योंकि चतुर्थ स्थान के अधिपति चंद्रमा पे मंगल की दृष्टि है, लग्नेश ने चतुर्थ भाव के अधिपति को देखा है और मंगल अष्टम छठे भाव में बैठ करके देख रहे हैं। ऐसी स्थिति बनती है कि व्यक्ति नौकरी प्राप्त कर लेता है, पर जो जो क्षेत्र मैंने कहे हैं प्राइवेट सेक्टर में ही ज्यादा मैं नौकरी करते व्यक्ति को देख रहा हूं, ऐसी स्थिति बन रही है। क्लियर है? अब तो कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। आपके जीवन में धर्म कितना है, तो मैं एक बात कहूं तो धर्म है पर वो संतुलित है, बहुत ज्यादा नहीं है। तो ये भी बात है। आत्मबल कमजोर हो रहा है, व्यक्ति काम बदल सकता है, बार-बार काम बदलने का प्रभाव नहीं रखिएगा। आपके जीवन में अनुभव बहुत अच्छा है, पेट की समस्याएं बनी रहेंगी, पेट की समस्या बनी रहेगी, आत्मबल कमजोर होता रहेगा, उसको भी ठीक करना पड़ेगा, कभी-कभी बल देना होगा। बुद्धिमत्ता है, वो चरने नहीं गई है, ये स्थिति इतनी सी है। अगर बाहर जाकर के भी व्यक्ति कुछ काम करना चाहे और बाहर रह जाना चाहे तो भी रह सकता है, ऐसी स्थिति में कुंडली में देख रहा हूं। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। कुछ इसी तरीके से आज के कार्यक्रम का समापन करते हैं। प्रत्येक दिन का कार्यक्रम अवश्य देखा करिए। Instagram पे N A K U L P A R A S H A R A से मैं मिल जाऊंगा, और साथ ही साथ मेरा application ज्योतिष ही लक्ष्य नाम से आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। J Y O T I S H H I L A K S H Y A, इस नाम से आप मुझे वहां भी ढूंढ सकते हैं। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।